दोस्तों, हमारे इस दुनिया में एक ऐसा रहस्यमय गुफा है जिसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता होगा। हाँ, मैं उसी गुफा के बारे में बात कर रहा हूं जहां बाली और एक मायावी नामक राक्षस के बीच भयंकर युद्ध हुआ था। आज के समय में जब वैज्ञानिकों को इस गुफा के बारे में पता चला तो वे इस गुफा में रिसर्च करने के लिए चले गए। वैज्ञानिक जब bali ki gufa के अंदर घुसे तो वैज्ञानिकों ने गुफा के अंदर कुछ ऐसा देखा जिसके बाद वो लोग पूरी तरह से दंग रह गए। अगर आप जानना चाहते हैं कि वैज्ञानिकों ने आखिर क्या देखा गुफा में, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और साथ ही साथ कमेंट्स में हर हर महादेव लिखना ना भूलें। तो दोस्तों, ये बात है कर्नाटक के हम्पी शहर के जंगली इलाकों की, जहां पर एक गुफा है जिसे bali ki gufa के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों, इस गुफा की कहानी शुरू होती है रामायण के काल से। उस समय मायावी नाम का एक बहुत ही भयानक राक्षस बाली को बार बार युद्ध के लिए ललकार रहा था। तभी बाली ने उस राक्षस का पीछा किया और वो राक्षस भागते भागते उसी गुफा में जाकर घुस गया। बाली ने उस गुफा के द्वार पर अपने भाई सुग्रीव को खड़ा कर दिया और फिर वो उस गुफा के अंदर उस राक्षस को मारने के लिए चला गया। अब धीरे धीरे करके समय बीतता गया और जब बाली गुफा के अंदर गया तो तकरीबन एक साल बीत चुका था। अभी भी जो सुग्रीव था वो गुफा के बाहर ही खड़ा था। सुग्रीव को अपने भाई की बहुत ही ज्यादा चिंता होने लगी। उसने सोचा कि करीब एक साल बीत चुका है लेकिन अब तक मेरे बड़े भाई का कोई अता पता नहीं है कि वो जिंदा भी है या फिर मर चुका है। तभी सुग्रीव ने देखा कि गुफा के अंदर से तो खून बह रहा है। सुग्रीव को लगा कि इस युद्ध में मायावी राक्षस ने बाली को मार दिया है, जिसके बाद ये बाली का ही खून है। इसलिए उसने एक बहुत ही बड़ा चट्टान उठाया और गुफा के मुहाने पर लगा दिया, क्योंकि उसे लगा कि अगर मायावी राक्षस इस गुफा से बाहर आ गया तो वो गांव वालों को मार डालेगा। लेकिन सुग्रीव को जरा भी अंदाजा नहीं था कि इस युद्ध में बाली नहीं बल्कि वो मायावी राक्षस मारा गया है। दरअसल मैं आपको बता दूं कि वो गुफा इतना ज्यादा लंबा था कि बाली को राक्षस को ढूंढते ढूंढते करीबन एक साल लग गया। और जब बाली को एक साल के बाद वो राक्षस मिला तो वो उसका वध कर दिया। लेकिन बाली जब गुफा के द्वार पर पहुंचा तो वो बहुत ही बड़ा पत्थर देखकर हैरान हो जाता है। उसे लगा कि ये पत्थर जानबूझकर सुग्रीव ने लगा दिया है ताकि मैं यहां से बाहर ही ना निकल पाऊं और मेरे गैर मौजूदगी में सुग्रीव राजा बन जाए। फिर बाली ने बहुत ही ज्यादा जोर लगाकर उस चट्टान को अपने रास्ते से हटाया और जब वो चट्टान हट गया तो तुरंत ही बाली किष्किंधा पहुंचकर अपने भाई सुग्रीव को लात मारकर अपनी नगरी से बाहर निकाल देता है। आज के समय में बाली का वही गुफा कर्नाटक के हम्पी शहर के जंगली इलाकों में मौजूद है। जब साइंटिस्ट को इस गुफा के बारे में पता चला तो वे तुरंत ही रिसर्च करने के लिए इस गुफा में पहुंच गए। जब साइंटिस्ट उस गुफा के अंदर पहुंचे तो उन्हें जरा भी अंदाजा नहीं था कि ये गुफा कितनी ज्यादा लंबी है। जब उन्हें धीरे धीरे लगने लगा कि ये गुफा तो काफी लंबी है तो वे फिर से बाहर आए और वे इस बार अपने साथ खाने पीने का पूरा इंतजाम लेकर गए ताकि अगर रास्ते में उन्हें भूख लगे तो वो खा सके। दरअसल ये गुफा इतना ज्यादा लंबा है कि बाली को भी उस राक्षस को ढूंढने में करीब एक साल लग गया था। अब वैज्ञानिक धीरे धीरे करके इस गुफा के अंदर चलते जा रहे थे। वैज्ञानिकों को कुछ ऐसा प्रूफ चाहिए था जिससे कि उन्हें सचमुच लग सके कि ये बाली की ही गुफा है। करीब 3 दिनों तक वो उस गुफा में ही रिसर्च करते रहे, लेकिन उन्हें कोई भी ऐसा पुख्ता सबूत नहीं मिला जिससे कि उन्हें फील हो सके कि ये बाली की ही गुफा है। लेकिन 3 दिन के बाद उन्हें गुफा के अंदर एक बहुत ही बड़ा नाखून मिला जो कि किसी जानवर के तो लग ही नहीं रहे थे। उन्होंने तुरंत ही उस नाखून को रिसर्च के लिए भेज दिया। अब धीरे धीरे करके वे गुफा के और अंदर जाने लगे। गुफा के और अंदर पहुंचने पर उन्होंने कुछ ऐसा देखा जिससे कि पूरी की पूरी टीम दंग रह गई। दरअसल उस गुफा के दीवारों में एक अलग ही भाषा में कुछ कुछ लिखा हुआ था जो किसी को भी समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन वैज्ञानिकों के बहुत ही ज्यादा रिसर्च करने के बाद यह पता चल ही गया कि वो जो भाषा था वो आज का नहीं बल्कि आज से करीब 5 से 6 हजार साल पुरानी भाषा है। उन्हें यह भी पता चला कि काफी अरसे पहले वानर नाम का एक प्रजाति हुआ करता था जो इसी तरह के भाषा के यूज करते थे एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए। उनका जो शरीर होता था वो पूरी तरह से इंसानों की तरह ही होता था, लेकिन उनका जो फेस है वो बंदरों की तरह होता था। अब उस गुफा से मिले नाखून का भी रिसर्च पूरा हो चुका था। उन्हें रिसर्च करने पर यह पता चला कि ये नाखून कोई आम इंसान के नाखून तो है ही नहीं और ना ही किसी जानवर के नाखून है। दरअसल ये नाखून उस मायावी राक्षस का ही नाखून है जो कि बाली के साथ युद्ध किया था। इसके बाद वैज्ञानिकों को भी पूरी तरह से यकीन हो गया कि ये जो गुफा है वो सचमुच बाली की ही गुफा है। लेकिन दोस्तों कुछ कुछ जर्मन शेफर्ड लोग जो होते हैं वो रामायण को काल्पनिक बताते हैं और साथ ही साथ वो ये भी बोलते हैं कि जो सनातन धर्म है वो वास्तविक नहीं है। तो मैं उन्हें बताना चाहता हूं कि आज से हजारों साल पहले जब लोग जीवन व्यतीत करने के लिए बस खाना और पानी के इंतजार में थे, तभी महाभारत और रामायण जैसे महाकाव्य लिखे गए। खैर छोड़ो, उन्हें कौन समझाएगा कि सनातन धर्म कन्वर्जन से नहीं बल्कि मन की शुद्धता से आती है। और साथ ही साथ आप कमेंट्स में जरूर बताएं कि आपको आगे कौन से टॉपिक्स पर वीडियो चाहिए, मैं उन टॉपिक्स पर वीडियोस जरूर बनाऊंगा। और साथ ही साथ हमें INSTAGRAM पर follow करना ना भूलें, लिंक पिन कमेंट में है और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में है। तो दोस्तों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और follow करना ना भूलें। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप इस राइट वाले वीडियो को जरूर देखें। धन्यवाद।